Vodafone Idea के स्टॉक में मंगलवार के कारोबार में बढ़त देखने को मिली है और स्टॉक कारोबार के अंत में शून्य दशमलव छः छः फीसदी की बढ़त के साथ सोलह दशमलव आठ के स्तर पर बंद हुआ है। ग्लोबल ब्रोकरेज सिटी को स्टॉक में आगे और बढ़त की उम्मीद है और ब्रोकरेज ने स्टॉक में खरीद की सलाह बनाए रखी है। हाल ही में कंपनी के द्वारा एजीआर के बकाया पर दायर की गई अर्जी पर चीफ जस्टिस विचार के लिए तैयार हो गए हैं। ब्रोकरेज हाउस की रिपोर्ट के मुताबिक अर्जी पर सुनवाई से कर्ज में डूबी कंपनी के लिए कुछ उम्मीदें बनी हैं। चीफ जस्टिस ने कहा है कि वो केस को लिस्ट कराने पर जल्द ही फैसला लेंगे। क्या है सिटी का अनुमान? सिटी की रिपोर्ट के मुताबिक अगर अर्जी पर विचार करने के बाद परिणाम कंपनी के अनुसार आते हैं तो कर्ज में 30 से पैंतीस हजार करोड़ रुपये तक की कमी देखने को मिल सकती है। Vodafone Idea को सरकार को एजीआर बकाया के रूप में अट्ठावन हजार करोड़ रुपये से ज़्यादा की रकम चुकानी है। सिटी ने स्टॉक के लिए खरीद की सलाह जारी की है और स्टॉक के लिए तेईस का लक्ष्य रखा है। मंगलवार के बंद स्तर के मुकाबले यहां से आगे करीब सैंतीस फीसदी की और बढ़त संभव है। कैसा रहा स्टॉक का प्रदर्शन? स्टॉक में बीते कुछ समय से तेज उछाल देखने को मिला है और एक साल में स्टॉक ने अपने निवेशकों को एक सौ अट्ठाईस फीसदी से ज़्यादा की रिटर्न दिया है। वहीं तीन महीने में स्टॉक करीब तीस फीसदी बढ़ चुका है। हालांकि एक महीने से स्टॉक में सुस्ती देखने को मिल रही है। हाल में Vodafone Idea के शेयरहोल्डर ने दो हज़ार चार सौ अट्ठावन करोड़ रुपये के प्रेफरेंशियल इश्यू को मंजूरी दी है। इश्यू के तहत कंपनी के वेंडर नोकिया और एरिक्सन को शेयर जारी किए जाने हैं। इसमें से 1520 करोड़ के प्रेफरेंशियल शेयर नोकिया सॉल्यूशंस को और 938 करोड़ रुपए के प्रेफरेंशियल शेयर एरिक्सन इंडिया को जारी किए जाने हैं। डिस्क्लेमर, Equity News का विजन भारत में वित्तीय साक्षरता को बढ़ावा देना है। हम जो सामग्री पोस्ट करते हैं वह विशुद्ध रूप से शिक्षा और मनोरंजन के उद्देश्य से है। हम सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार नहीं हैं, इसलिए हम कोई निवेश या वित्तीय सलाहकार सेवाएं प्रदान नहीं करते हैं। आप अपने पैसे और अपने फैसलों के लिए पूरी तरह जिम्मेदार होंगे। कृपया अपने वित्तीय निवेश के लिए किसी सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार से परामर्श लें।